आज से शुरू होगी इस्टन एक्टनामिक फोरम की साथवी बैठक पियम मोदी भी लेंगे बैठक में हिस्सा रूस के राश्पती वलादमीर पूतिन द्वारा की गई थी स्थापना कॉंग्रिस ने गुजरा चुनाव को लेकर जोकी ताकत आज से एमदाबास से चुनाव प्रचार शुरू करेंगे राहुल गांदी बावन हजार बूत प्रतिनिद्यों के साथ समवाद करेंगे महराश्ट के दौरे पर ग्रेमंद्री आमिश शाप बीजेपी नेताओं की बैठक में होंगे शामिल गडेच उत्सब में भी करेंगे शिर्कत लोग सबाच उनाफ को लेकर विपक्षने कशी कमर आद बिहार के सीम नितिश कुमार आ सकते हैं दिल्ली विपक्षी नेताओं से कर सकते हैं मुलाकात शिक्षक दिवस के मौके पर राश्टपती भवन में होगा कारिक्रम राश्टपती द्रोपती मुर्मू करेंगी शिक्षकों को सम्मानित पियम मोधी ने शिक्षक दिवस की दीब बधाई जारकन के सीम हेमन सोरेन आज कर सकते हैं विश्वास मत की मांग गवर्नर के दिली आने पर राजनीती तेज विपक्षने की इस्तीफ़े की मांग हमाजल प्रदेश में आज होगी कैबिनेट की बैठक चुनाव के मदे नजर कई बड़े फैसले ले सकती है जैराम सरकार ब्रिटेन में आज होगा नए पीम के नाम का आयलान रिशी सुनक और लिस्ट्रस के बीच है मुकाबला ट्रस के जीतने की ज्यादा संभावना बांगलादेश की ब्रदार मंत्री शेख हसीना का भारत दोरा आज पीम मोदी से करेंगी मुलाकात बैठक में इतरपुरा से जुड़े मुद्दो पर चर्चा संभग केंद्री मंत्री पियुष गोयल आज जाएंगे छे दिवसी अमेरिका के दोरे पर सेंट फ्रांसिसको और लॉस अंजलिस का करेंगे दोरा दो दिन की मंत्री श्तरी बैठक में भी लेंगे हिस्सा